सबसे important क्या है अभी आप लोगी life में इस age group में career करियर में successful होने के लिए क्या ऐसा है जिसको अच्छे से utilize करना ज़रूरी है जिसको अगर आप waste करते हो तो time सही लग रहा है टॉपमे कि हम अपने time को अच्छे से use कैसे करे time को waste ना करे क्योंकि अगर यह time निकल निकल तो गया time important है यह हम सब को पता है फिर भी हम अपने time को waste करते हैं जाने जाने इसा क्यों होता है सबसे में रीजन तो मुझे लगता है कि आजकर टेक्नलोजी जिसको भंग से use नहीं करते हैं for example Instagram और फिर YouTube वहीं कि ईयूरऑ में तो मेरी तरहीhhh जहाँ कि आख minimize video मैं तो नहीं कि आख तो धिन ayर्चो राद निकल कर ते कि अए, ईक सबसे बड़ी बीजिभाई टेक्नलोजी रहते कि तेकनलोजी कि डिढ शिए कि अएफिवह रिए या और चीजों से वह नहीं करते हैं वह नहीं करते हैं विल्ले काम करते हैं जिसका हमारे करियर से जिसका हमारे ड्रीम से गोल से कोई कनेक्शन नहीं दूर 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 And second is personal distractions as we all know सब ही को बता है वह मैं समझा नहीं क्या Love life? Love life समझ गयाता है मैं ऐसी देख रहता है कि आप क्या बोलोगे कैसे एक्स्प्रेस करोगे Let's give a big hand for her Please Thank you sir No, no So, now what is this solution this problem जो इनो नहीं प्रॉब्लम बताई Social Media Social Media सम कैसे बचे Because it is addictive कुछ studies हुई है जहां से निकल कर आए It is as addictive as alcohol and tobacco और ये कोई illusion नहीं है ये कोई मेरी theory नहीं है ये fact है कितने लोग हैं Social Media पे सिर्व यहां पर नहीं कितने लोग हैं मतलब हजारों हैं लाखों हैं करोणों हैं ये अल्मूस्ट बुरी की दुनिया है अल्मूस्ट सब हैं और कितने कितने घंटे वहां पर spend गर रहे हैं minimum 2-3 घंटे minimum अगर average भी बोलू तो 3 घंटे इस 3 घंटे की return क्या है 0 0 है minus में है मैं सच को देख पा रहे हो क्यों मैं ये कह रहो minus में है 0 होती तब भी कोई दिक्कत नहीं थी 0 का मतलब हो गया neutral ना कुछ आया ना गया करें कि देख पा रहे हो मैं इसको यूज करने के बाद में 4-5 फांटे स्टे बाद recommend क्या होता है अञें अंडर से तक जाते हो आंगे थक जाती है या अंखों में एक Moo ह्यूजाई सी अप्ट जाती है घर जाती है कसा का वाड़ी ठग जाती है ब्रियन आपकी क्या होती यह सब देख करके यह सब करके, शाप होती चली जाती है, मारिट शाप होजाता है यह रहा बेढर हो, दिमाग लगाने खिए रहा हो, एक के बाद एक एक ये बाद एक ये बाद एक ये कहीं को कुछ को कुछ तो इसका जो सलूशन है अगर ध्यान से आप समझ पाओगे उसका सबसे पहला स्टेप है इस बात को समझना जो बात मैं कह रहा हूँ और सिर्फ अभी नहीं समझना कि अभी ये वीडियो देख रहे हो तो समझ रहे हो यहाँ पर बैठे हो तो समझ रहे हो खुद अपने आप से ये question पूछना बार-बार-बार कि मैं कर क्या रहा हूँ और इसका मेरा जो भी dream है जहाँ पर भी मैं अपनी life को देखता हूँ 5 साल बात उससे क्या connection है अगर मेरे सारे sessions का आप essence निकालोगे वो है questioning not motivation बहुत सारे लोग मेरी videos को motivation के लिए देखते हैं बेखुफ है वो लो फिर मेरी videos में याप Instagram पे time basta कर रहे हो कोई फर्क नहीं मेरी videos भी मजे केलिए देख रहे हो या थोड़े चारज़ण पोने के लिए देख रहे हो वहाँ भी मज़े के लिए देख रहे हो फर क्या रहा है मज़ा भी टेंपररी मोटिवेशन भी टेंपररी तो कब फायदा है मेरी वीडियोस देखने का जब आप देखो and you go in a contemplative state मलब वीडियो देखने के बाद में वीडियो बंद किया और 10 मिनिट के लिए या 20 मिनिट के लिए एक घंटे के लिए बैट करके अपने आपसे question पूछ रहे हो जो बंदा कह रहा है बात तो सही है और जो कह रहा है उसको मैं practically अपनी लाइफ में अपलाई क्यों नहीं कर पा रहा हूं क्यों नहीं कर पा रहे हो सब जानते होई भी मैं क्यों फस रहा हूं अगर इस तरह के आप questions पूछन लग जाओगे तो जवाब मिलेंगे ना अगर मैंने अपने आपसे question पूछे जिसके base पे मैंने आपको जवाब दिया और उसको आपने रट लिया तो आप में और एक तोते में कोई फर्क नहीं है पता आपको सब कुछ होगा कर कुछ भी नहीं पा रहे हो यह problem आती है आप लोग इससाद practically नहीं आती है बहुत लोग मेरे से question पूछते है कि sir आपकी बाते सारी समझ तो आ जाती है लेकिं प्राक्टिकली लाइफ में अपला ही नहीं कर बाते है अपने आप से दिन में कितने घंटे या कितने मिनिट आप अपने आप से बैठ करके questioning करते हो सच बोलो जीरो ये प्राब्लम की सारी सारी जड़ है questioning की तो फर्क है आप में और एक जानवर में एक गली के कुटे में और आप में फर्क क्या है कभी सोचा है अपने आप से बैठ और करवा तो नहीं लग रहा मैं कई पर बोलता तो हूँ इतना strongly मेरे को खुदको अजीब लग रहा होता है लेगि कई बार ये चीज़े जरूरी होती है सो अगर हम मिल करके questioning करें और सिर्फ यहां पर ना करें इसके बाद भी करें इसके बाद भी आप ये questioning करो तब आपकी life का control आपके हाथ में आने लग जाएगा ये बाते जो भी हम कर रहे हैं ये थोड़ी दिर तक याद रहेगी उसके बाद मैं सब भूल बाल जाओगे ये practical बात है जैसे ही वापिस से अपनी उस habit में जाओगे जो habit आपको पढ़ी हुई है पिछले कुछ सालों से तो ये सारी बाते भूल जाओगे उसकी तरफ खिचे चले जाओगे और फिर वो आपको overpower कर लेगा आपकी brain को और आपकी brain आपकी body को control करेगी आप चाहा करके भी अपने आपको रोक नहीं पाओगे ये हुने वाला है मिशेशिन खतंः ये होगा देख लेनदी बापसी में आप लोग बहुत सारे लोगा तो साथ में जा रहे होंगे मेटरों बैटे होगे लगे होगे सब कुछ दो हो रहा होगा जो हो रहा था जो आप कर रहे थे यहां पर आते वक्त, वो यह जाते वक्त हो रहा हूं Sir, real problem procrastination क्या real problem procrastination है यह real problem यह है कि एक sense of urgency हमारे अंदर नहीं है Do you have that sense of urgency कि यह मेरा time निकल रहा है मुझे कुछ करना है अंदर से यह आग लगी हुई है सच बोलो अने आप से अगर होगी तो फिर तो यह सोचल मेडिया प्रहावी हो यह नहीं सब्सक्राइब कुछ भी आपको ओर पावर नहीं कर सकता डिस्ट्राक्शन जीरो हो जाते हैं मैं क्या करता हूं प्रैक्टिकली मेरा फोन फोन है किसी के बास मेरा किसके बास मेरा तखा रहा है सबसे महंगा फोन है वर्ल्ड का कुछ सूपर कुई है ही नहीं है यह मेरा प्यारा सा फोन है अरे उलता था नार्जे स्क्रीन वेस्ट टच वन थाउजन पिक्सल कैमरा पिछ है ही नहीं क्या किरोगे यह मेरा फोन है बट मेरे पस में एक और फोन भी है उपने पास में रखता हूं वाला फोन मेरे पास में यह वाला फोन रहता है बट कभी कुछ इंपोर्टन काम करना है कोई एकड़ से एमेल आ गये कुछ आ गये तो उस फोन को मैं आउन करता हूं पटाफट से वो काम करता मेरे को इसकी जरुदात नहीं है अगर आप संजोगे तो कि आप किसले करना चाहिए अपने करियर के लिए जब कि एक्षोल में देखा यह तो कौन है यहाँ पर जो कहें कि मेरा करियर बड़ा कमाल का सेट हो गया है जी मैंने कर लिया जो कुछ करना था मुझे लाइफ में फाइनेंशली है कोई एनिबड़ी मैं तो हूँ करियर में जहां तक भी अब जो भी सोच सकते हो उससे बहुत बड़ा कुछ में उल्ड़ी कर चुका अगर आज में पूरा दिन भी बैठ करके मोबैल में टाइम पास करता रहूं मुझे फाइनशली कोई पर नहीं बढ़ने आला है फिर भी कर रहा हूं और आपको करना चाह कर कोई रहा है मुझे एक्च्वल में इसकी जरौत नहीं फिर भी मैं कर रहा हूं क्यों है सोचो फड़ा से दिमाग लगाओ इंपॉर्टेंस ऑ टाइम इंपॉर्टेंस ऑ टाइम किसके लिए इंपॉर्टेंट आपको पदा है कि हाँ एक मिनिट इनों बड़ी अछी वात इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम मेरे को क्लियर है और जो अवने ठाइम कराब कर रहे इंको क्लियर नहीं है ऐसे लोगो जानते ओ जो सुबह से राथ तक बैठे रहे तरच टाइम पास कर्ते रहते क्यों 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 करते हैं तुरॉटिकली दुनको बदा एटैम एंपॉर्ट ऐसा परपस चाहिए है जो इतना बड़ा हो कि आपको एक मिनिट के लिए भी चैन से बैठने ना दे तो अब आप यहां से जवाब देख सकते हो कि मिलने टाइम इंपॉर्टन क्यों है दिकास मेरी लाइफ का एम क्या है गोल क्या है कोई गोल नहीं है तो अबसलिटली नो गोल जितने गोल्स थे वो मैंने अचीव कर लिये अभी वी क्यों टाइम को वेस्ट नहीं कर रहा हूं दिकास परपस है वो परपस क्या है कि इस इंसान होने का जो मतलब है यानि I've got this body I've got this brain, mind, this way of thinking, intellect, इस अब है ना, इस मेरे पास में है ना, इसकी जो हाइस पॉसिबिलिटी है उसको अचीव करना है Sir, यह जो आपके questions और यह सारी जो चीज़े हैं, मिलाब कि आप बढ़ चुके आगे, from financial freedom, you have achieved the financial freedom, उसके बाद आप यह सब सोच पार हैं So, सबसे पहले तो हम लोग को financially पहले free और यह सारी चीज़े जब हम लोग के दिमाग से हटेंगी, तब ही तो फिर हम लोग यह सारी spiritualism पर सोच पाएंगे, Sir अब आपने बड़ा अच्छा question पुचाएं कि यह सारी बाते जो मैं कर रहा हूं, यह spiritual बाते हैं, यह तो बाते तब हैंना, जब पेड भरा हुआ हो, जब हमारे पास में पैसा आजाएं, जब हमारे पास में उससे ज़ादा हो जितना हम को चाहिएं, तब यह सारी बाते काम है यह नहीं है, इस परपस में यह भी आ गया, यह कहलो यह परपस एक ऐसा है, जो सीड़ी आप आगे ऊपर चड़ते चले जा रहे हो, जिसका एंड ही ने, उसकी पहली सीड़ी यह है, इसकी पहली सीड़ी यह है, if you're not financially free, if you're working for money, तब तो पूरे दिन सुबर से रात तक य किया, पैसे कले काम किया, पैसे कले जी एपैसे कले मरे, अपने पे काम कभी किया ही नहीं, तो इसको अलग मत करो, यह हमारी सब की प्रोब्लम है, अभी हुआ क्या है, जिस तरह का मारा education system है, हमने इन दो चीजों को अलग-अलग कर दिया है, यानि, spirituality को, spirituality is nothing but understanding of life, understanding of how your brain works, how और यह बोड़ी वर्क्स इस नोट दी लास्टेप यही प्रोब्लम हुई अभी आप लोग क्या सोच्टे हो कि अभी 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 क्या जरूरत है कि पैर कबर में लटके पड़े होंगे सतर साल के वगड़े सुनाई दे नहीं रहा है सब आगे को चल रहा है क्या बोल रहा हो अर रह क्या खटम हो गया क्या देख आएसे लोग बठें ऑरिये समनघ आरह रहा है उनको दूक्ष नहीं फॉफ जॉफू प्लाइफ फॉफ understanding of yourself, understanding of your body, your mind, your intellect, understanding of how things work, हर चीज को परी की से समझ लेना, कि अगर मैं ये काम कर रहा हूँ, तो इसकी वज़े से क्या होने वाला है अगले पांच साल बाद? जो मैं बनने की सोच रहा हूँ, वो जो लोग बन चुके हैं, क्या उनकी लाइफ बहुत कमाल की है? उनकी जिन्दगी अगर जंड है, तो मैं ये काम क्यों कर रहा हूँ, मैं अबने पांच साल क्यों खराब करने वाला हूँ? वहाँ पर दिमाग लगाना इंपोर्टन्ट है कि मैं एक्चोने फाइनिशली फ्री कैसे हूँ? फाइनिशली फ्रीडम का मतलब क्या है? क्याने वले दस साल बाद, मैं फाइनिशली फ्री हो जाओँगा या हो जाओँगे? उसके बाद जिन्दगी में कभी पैसे के लिए काम ने करूँगा? यह मारा गोल होता है boy बस किसी तरीके से मेरे पास में इतना पैसे आजाए कि महां से यह हो जाए हुसके आगे हम सोचते ही नहीं ह grapev बहुत छोटा सोचते हैं उसमें एनर्जी कहा है सालिंसमें जान कहा है उसमें पावर कहा है तो जब गोलबनाना यहे है इसे तो धन्हका वनाओ ना ददांका गोल का मतलब क्या क्या है क्या धन्हका गोल कुछ ऐसा कर रहा हूँद दफ शाल बाद् जो कोई करने की सपने में नहीं सोच उत्ता है, एनरजी आई गोल से नहीं आएं, मदा रहा है गोल सुनने में नहीं आ रहा है, तो जब ऐसे अम गोल सेट करते हैं, तो एक तो नमबर न एनरजी आ जाती है, और अगर नंबर टू अब ने आघ हो, तो आप टाइम वेस्ट करी नहीं सकते, क्यूंकि आपका गोल औ कि एक minute important है यू नहीं हो सकता अब यह भी एक बाढ़ा मिथ है कि जो जॉब कर रहे है वह फैनेशली फ्री कैसे ओगा संदर पिचाई का नाम सुना है कितना कमाते हैं साडे 300 करोड पर मंत या पर यह जो भी है कम नहीं है शाड़े तीन सो करोड कम होता है क्या बहुत ज्यादा होता है तो जॉब और बिजनस बीच में कहां से आ गया फाइनिंशल फिर्डम का मतलब अच्छे से समझ लो मतलब आपको पैसे के बारे में ना सोचना पड़े आप यह जीजे उनको बता होगे कि मेरा बोल यह कि मैस पैसे वैसे नहीं क्माना चाता हूं तो मतलब करता है आपके पास में बहुत पैसा है तभी तो आप पैसे से फ्री हूए आपे काम कर रहे हो जहां पर महीने का 20,000 रुपे कमा रहे हो और आपके घर का रेंट है 25,000 रुपे तो फानेंसरी वीडम टट्टू कुछ भी करने से पहले आपको पैसे की टेंशन ना हो कि मला अगर आप किसी रेश्टरों में जाओ तो आप राइट साइड में ना देखो लेफ साइड में देखो कि सिंपल करता हो कि दाइचो रुपे एक सशी एक सो सत्तर पांच रुपे पाप अब भाइय पापड ने पापड़ कभी भूल के भी एक समोई लेना पैसा इस नौट इंपॉर्टन अगर पैसा नहीं है आपके पास में तो यह सारी बाते जो मैं कर रहा हूं वह सब बिकार है मैं क्या गह रहा हूं गोल सेट कर नहीं है तो दंका गोल सेट करो ना इसकावर ने पासिबिलिटी ना इसकावर थिश्क कर दिंश गोल सेट कि वह गपार करें आप डिस्कवर कर ना वाला है लेकिन मज़ा वड़ा आने वाला है लास्ट मुमेंट भी जब होगा ना ऐसा अंदर से पस्नालिटी ऐसी बंती चली आती है कि अगर एक चुन में आपको पता है कि हां मौत सामने खड़ी है और अब कुछ नहीं हो सकता है कि बिल्डिंग में बुचाल आ रहा है अब अब जा झाट इसक वाफिस पूर्पस तो रुपस तो दिस्कूर आइस पोसिलिटी आ वीग। अरद कि अगविबको बस्के ओलिए जाधी होना जाए लूँआ thank you so much for coming